पुलिस विभाग की छवि खराब करने वाली थाना बाणगंगा इंदौर में पदस्थ रह चुकी कलयुगी सब इंस्पेक्टर बहू श्रद्धा सिंह परिहार, बहू की शासकीय पटवारी बहन पूजा सहित मां मधु सिंह महिला एवं बाल विकास अधिकारी की जांच पड़ताल में दोषी पाई गई।
वकील कृष्ण कुमार कुम्हारे ने बताया कि इंदौर में डीएसपी रह चुकी 62 वर्षीय सीनियर सिटीजन पीड़िता प्रभा चौहान सास एवं पोते को दांतों से काटकर प्राणघातक हमला कर गंभीर रूप से घायल करने, सर्विस रिवॉल्वर निजी गलत इस्तेमाल करने वाली सब इंस्पेक्टर बहू सहित मायके वालों के विरुद्ध महिला एवं बाल विकास अधिकारी एवं पीड़िता सास के अभिभाषक के तर्कों से सहमत होकर जिला कोर्ट इंदौर ने संज्ञान लेते हुए घरेलू हिंसा के अंतर्गत महिला को संरक्षण अधिनियम की धारा में मुकदमा दर्ज किया है। सब इंस्पेक्टर बहू सहित मायके वालों को कोर्ट में पेश होने के आदेश भी दिए गए। पता चला है कि आरोप है कि दांतों से काटने के आदि बहू की आंखों देखी करतूत उसी के ही बेटे ने उजागर की थी। इंदौर से जय सिमरिया की रिपोर्ट।
सर, इंदौर में पदस्थ रह चुकी अपना प्रभा चौहान जी डीएसपी, इनके साथ इनकी बहू ने जो अत्याचार किया था सर, उस पर अब क्या कार्रवाई की गई और कोर्ट ने क्या इस पे कार्रवाई के आदेश दिए हैं सर?
ये इंदौर में अपने सेवानिवृत्त रह चुकी हैं डीएसपी और अभी वर्तमान में 62 वर्षीय हैं सीनियर सिटीजन श्रीमती प्रभा चौहान निवासी लसूड़िया। चूँकि इंदौर में पदस्थ रहने के बाद ये सेवानिवृत्त हुए थे। इनकी बहू सब इंस्पेक्टर श्रद्धा सिंह पवार, जो कि कुछ समय पूर्व ही ये थाना बाणगंगा में पदस्थ थी और श्रद्धा सिंह परिवार के द्वारा आए दिन अपनी सास से बोला जाता है कि आपको सर्विस में जो वेतन मिला और अब जो पेंशन मिली है, ये सब चीज़ें ये सब मेरे नाम करें, पैसा मुझे दें और साथ में ही जो अलग से आपके कमरे हैं, जो मकान है वो मेरे नाम करें। इन सब चीज़ों को लेकर आए दिन ये जो बहू है इनसे श्रद्धा सिंह परिहार आरोपी बहू विवाद करती थी सास से। इन सब चीज़ों के परिप्रेक्ष्य में दिनांक 29 जुलाई 2019 की अर्धरात्रि श्रद्धा सिंह परिहार अपनी मां बंधु के साथ और उसकी सास की पटवारी बहन पूजा के साथ रात को 1:15 बजे इनके घर में जबरदस्ती घुसी। इनके साथ में बेटे को लेकर पूछताछ करी, मारापीटी करी। मारापीटी करने के साथ में ही इन्होंने जब बेटे ने और इन्होंने विरोध करा तो इनकी छाती पे खड़े मतलब बैठ के तो इन्होंने इसके शरीर पर गाल पे सब दूर काट लिया, सास के मतलब पूरे शरीर पर काट लिया, उनको लहूलुहान कर लिया। साथ में ही जो इनकी एक बेटी थी स्वाति, जो घर के अंदर आई थी पीड़िता सास की, उस पीड़िता सास की बेटी के जो गर्भ पेट में जो गर्भ पड़ रहा है उस गर्भ के पेट में भी लात मारी, ऐसा करते हुए सास को लहूलुहान कर दिया। जिसके बाद इनके थाना लसुड़िया में एफआईआर हुआ और 3 दिन तक इनको इसके द्वारा काटे गए से जो उनको इतना इन्फेक्शन हो गया कि 3 दिन का ये ऑब्जर्वेशन में रही थी। इन सब चीज़ों को लेकर श्रद्धा सिंह परिहार के खिलाफ और अन्य मायके वालों के खिलाफ इसमें पीड़िता हमारे माध्यम से राष्ट्रपति कार्यालय, प्रधानमंत्री कार्यालय सहित देश के समस्त विभिन्न विभागों में शिकायत करी थी और जिला न्यायालय इंदौर में एक घरेलू हिंसा का प्रकरण पंजीबद्ध करा था।
वर्तमान में अभी ने क्या आदेश?
घरे इसमें कोर्ट ने महिला के जो श्रद्धा सिंह परिहार सास है, ये अपने पोते के साथ कोर्ट में खड़ी हुई और पूरा प्रमाण बताया, तो कोर्ट ने महिला बाल विकास अधिकारी को जांच सौंपी। जांच में बहू के द्वारा काटे जाने की और उस पर रिएक्शन होने की और बेटे को भी जो आरोपी बहू ने काटा उन सबकी पुष्टि होने के बाद में कोर्ट ने इसमें श्रद्धा सिंह, मधु और पूजा के विरुद्ध घरेलू हिंसाओं से महिलाओं को संरक्षण अधिनियम की धारा 12 में प्रकरण पंजीबद्ध कराए और तीनों लोगों को कोर्ट में उपस्थित होने के लिए 12 दिसंबर 2019 को आदेशित करा। कृष्ण कुमार कुन्हारे।